आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
फ्रेंड्स, आज का हमारा क्वेश्चन है कि proteins are necessary in the diet of children, discuss. Proteins हमें पता है कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है डाइट में, जो हम खाना खाते हैं उसमें प्रोटीन्स को खाना बहुत ज़रूरी है। ऐसी चीज़ों को खाना जिसमें प्रोटीन हो children के लिए तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो हमें इसके बारे में discuss करना है कि ऐसा क्यों है और क्यों ज़रूरी है। तो उसका सबसे पहला पॉइंट क्या है कि proteins are macronutrients. Proteins क्या है? मैक्रोन्यूट्रिएंट। मैक्रोन्यूट्रिएंट मतलब क्या है कि हमारी बॉडी को प्रोटीन की जो मात्रा है वो बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट में चाहिए होती है। अब क्यों होती है चाहिए? प्रोटीन क्या करते हैं हमारी बॉडी के अंदर? तो प्रोटीन क्या करते हैं, सबसे पहली बात प्रोटीन को हम बिल्डिंग ब्लॉक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Building block of the body. तो बिल्डिंग ब्लॉक मतलब कि इसी से हमारी बॉडी की जो ग्रोथ है, डेवलपमेंट है वो होगी। तो ये क्या करेंगे? बिल्डिंग करेंगे, हेल्प करेंगे in building the muscles mass, हमारी मसल को स्ट्रॉन्ग बनाएंगे और मसल मास को बिल्ड करने में हेल्प करेंगे। देन अगर हम सेकंड देखें कि सेकेंडली और क्यों ज़रूरी है प्रोटीन, तो सबसे क्यों ज़रूरी है क्योंकि हमारी बॉडी का जो ग्रोथ और डेवलपमेंट होता है उसमें भी क्या करते हैं, प्रोटीन हेल्प करते हैं। देन अगर हम नेक्स्ट देखें तो हेल्प इन टिश्यू रिपेयर, जो टिश्यू होते हैं, सेल्स होते हैं और सेल्स के जो ग्रुप होते हैं या फिर बहुत सारे जो सेल्स होते हैं उनसे मिलकर टिश्यू बनता है, तो टिश्यू को रिपेयर करने में हेल्प करते हैं। और सबसे लास्ट बात और सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि प्रोटीन क्या करते हैं, प्रोटीन हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं टू डू वर्क। किसी भी काम को करने के लिए हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है ना, तो वो एनर्जी हमें कहाँ से मिलेगी? प्रोटीन से मिलेगी। अगर हम प्रोटीन नहीं लेंगे डाइट में तो हमें वो एनर्जी नहीं मिलेगी। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।